हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। सो, आज हम डिस्कस करने वाले हैं pdf के बारे में, forestry optional का जो syllabus है उसकी PDFs के बारे में। तो काफ़ी दिनों से मैं वीडियोस अपलोड नहीं कर पा रही थी। हमने यूनिट नंबर चार तक तो कंप्लीट कर लिया था, लेकिन उसके बाद के वीडियोस मैंने नहीं बनाए हैं क्योंकि मैं pdf बना रही थी और pdf शायद ज़्यादा ज़रूरी है मुझे ऐसा लगा, क्योंकि अगर मैं वीडियोस बनाऊंगी तो एक महीने में दो यूनिट ही कंप्लीट हो पा रही है। तो फिर मैंने सोचा मैं pdf बनाती हूँ ताकि जो आपका syllabus है वो टाइम पे कंप्लीट हो पाए और आपकी जो टेंशन है वो कम हो जाए। सो पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है, डोंट पैनिक। तो अब मैं आपको कुछ यहाँ पे डिटेल्स बताने वाली हूँ। तो unit first, second, third and fourth को हमने कंप्लीट कर लिया है। इसमें यूनिट नंबर फिफ्थ से यहाँ हमने कंप्लीट यहाँ से नहीं किया है। तो यूनिट नंबर फिफ्थ में वुड एनाटॉमी के बारे में बताया, तो इन सब की pdf मैंने प्रिपेयर कर ली है और इसके एप्लीकेशन पे काम चल रहा है, तो शायद दो दिन उसमें लगेंगे। तो हो सकता है इससे पहले कंप्लीट हो जाए या फिर दो दिन तो इसमें लगेंगे। तो फिर मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूँगी इसके रिगार्डिंग, लेकिन काफ़ी सारे मैसेज आ रहे थे इसलिए मैंने सोचा इस पर एक शॉर्ट वीडियो बना के आपको बता देती हूँ। forestry के syllabus के साथ प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे एक तो जो सीट्स हैं वो कम हैं, फिर उसके बाद ये काफ़ी सारे सब्जेक्ट में डिवाइड हो जाता है इसका पेपर, तो कोई इसके नोट्स वगैरह बनाना नहीं चाहता कि इतनी हेडेक कोई लेना नहीं चाहता। और जैसे आईएएस वगैरह है तो इसमें तो लाखों रुपए की फ़ीस होती है, तो कोचिंग वाले हैं पूरा मटेरियल अवेलेबल करवाते हैं। लेकिन ये जो एग्ज़ाम है ये एक तो काफ़ी सालों के बाद एग्ज़ाम होते हैं और फिर कोई इतना सारा सरदर्द लेना नहीं चाहता। आप खुद ही देख सकते हैं, अगर आप forestry की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको एक यूनिट प्रिपेयर करने में भी इतनी माथापच्ची करनी पड़ती है। तो मैंने ये जो pdf प्रिपेयर की हैं तो इसमें मुझे काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी है। तो मैंने ये pdf तो प्रिपेयर करी है, ये दो दिन में आपको शायद अवेलेबल हो जाएं। ये pdf पेड pdf होंगी, इसके लिए आपको कुछ चार्ज यहाँ पे पे करना पड़ेगा, तो उसके रिगार्डिंग भी आपको मैं बता दूँगी। ये जो pdf है इनमें मैंने theoretical पोर्शन जो भी है यूनिट्स का वो सब कंप्लीट किया है, लेकिन मैंने इसमें क्वेश्चंस को शामिल नहीं किया है क्योंकि ऑलरेडी ये काफ़ी बल्कि syllabus है और बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी pdf बन रही थी। तो मैंने pdf तो कंप्लीट कर ली है और इनको अवेलेबल भी करवा दूँगी। इतने आप अपने अदर जो सब्जेक्ट हैं उनको कंप्लीट कीजिए और इनकी टेंशन ना कीजिए।
तो यूनिट नंबर जैसे यहाँ सेवन है या सिक्स है, ये सब मैंने कंप्लीट कर लिया है। यूनिट नंबर सेवन में लेजिस्लेशन वगैरह का पूरा बताया गया है, पॉलिसी वगैरह भी साथ में ही। एंड जैसे यूनिट नंबर एट है, ये भी काफ़ी डिफ़िकल्ट पड़ती है स्टूडेंट्स को। उसके बाद जैसे इन्वायरमेंट का पोर्शन शुरू हो जाता है, फिर जैसे यूनिट नंबर टेन है, इन्वायरमेंट आता है यहाँ पे, फॉरेस्ट इकोनॉमिक्स है, फिर उसके बाद भी मिक्स से टॉपिक हैं। तो forestry में आपको इन्वायरमेंट भी पढ़नी पड़ती है, एग्रोबोटनी का जो पोर्शन है वो भी पढ़ना पड़ता है, इसके साथ ही कुछ जूलॉजी का पार्ट भी यहाँ पे आ जाता है, और forestry तो खैर है ही, इन्वायरमेंट वगैरह काफ़ी सारा यहाँ पे आपको पढ़ना पड़ता है। तो इस तरीके से 200 नंबर के ये 120 क्वेश्चंस आएंगे। तो अब मैं आपको pdf का थोड़ा फॉर्मेट दिखाती हूँ ताकि आपको थोड़ा इजी हो जाए समझना कि किस तरीके से मैंने pdf प्रिपेयर करी है। यहाँ मैंने रिकॉर्डिंग रेशियो है, ये यहाँ पे पूरा नहीं आ पाएगा शायद, ये पीपीटी फॉर्मेट में है, लेकिन जब मैं pdf अवेलेबल करवाऊंगी तो ये पूरा आपको दिखाई देगा। तो इस तरीके से फर्स्ट पेज है, मैं यूनिट नंबर एट का सैंपल आपको दिखा रही हूँ। यूनिट नंबर एट में जैसे मैंने syllabus यहाँ पे डिवाइड किया है, तो पूरा syllabus मैंने यहाँ लिखा है। उसके बाद जैसे आप देख सकते हैं, first structure and function of gene and cell, फिर Mendelism, mutation, totipotency, morphogenesis, micropropagation, somaclonal variation and cybrids को पूछा है, restriction enzymes, vector for gene transfer, DNA fingerprinting, dendrology, ICBN के बारे में पूछा है, and monocot and dicot plants की कुछ फैमिलीज़ का डिस्क्रिप्शन यहाँ पूछा है। उसके बाद C three, C four and C A M plants क्या होते हैं उनके बारे में पूछा है, and photosynthesis, respiration, plant water relation क्या होता है, पीजीआर क्या होते हैं, tree improvement, germ plasm, incompatibility, sterility, quantitative genetics, variability, provenance trial, selection method पूछे हैं, and seed production area, seed orchards and progeny trial and improvement of seed orchards के बारे में पूछा है। इसके बाद आगे हाइब्रिडाइजेशन के बारे में पूछा है, तो इन सबको हम देखेंगे। तो सेल के बारे में मैंने यहाँ बताया है, तो मैंने animal cell, human cell and plant cell तीनों को ही बताया ताकि इनमें डिफरेंस से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आए तो आप सॉल्व कर पाएँ। तो इस तरीके से पूरा मैंने ह्यूमन सेल बताया है काफ़ी डिटेल से।
एनिमल सेल, फिर प्लांट सेल, फिर इनके बीच का डिफरेंस एंड फिर जीन के बारे में बताया है। मेंडलिज्म का टॉपिक यहाँ पे है तो आपने टेंथ क्लास में देखा होगा पाइसम सटाइवम यानी मटर का जो पौधा होता है उस पर ग्रेगर मेंडल ने जो एक्सपेरिमेंट किए थे उससे रिलेटेड है ये। इसके बाद में म्यूटेशन है, फिर टोटीपोटेंसी को दिखाया है, मॉर्फोजेनेसिस को एंड माइक्रो प्रोपागेशन क्या होता है इसको हम वैसे देख चुके हैं, तब हमने इसकी डेफिनेशन देखी थी, यहाँ पे इसके मेथड भी बताए हैं। सोमाक्लोनल वेरिएशन क्या होता है एंड साइब्रिड्स के बारे में और साइब्रिड एंड हाइब्रिड में क्या डिफरेंस होता है, restriction enzymes and restriction enzymes के बारे में पूरी detailing and vector for gene transfer, Agrobacterium यहाँ पे इसमें इसी का पार्ट है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग एंड ये डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का ही पार्ट है। ये डेंड्रोलॉजी एंड आईसीबीएन के बारे में। नेक्स्ट है फैमिलीज डिस्क्रिप्शन, यहाँ पे मोनोकोट और डाइकोट का। तो पहले तो मोनोकोट और डाइकोट में डिफरेंस बताया है, उसके बाद मैंने इनकी फैमिलीज़ का बताया, मैन मैन जो फैमिलीज़ हैं उनके बारे में, क्योंकि स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है तो हमें जानना ज़रूरी हो जाता है, तो मैंने बताया है इसमें C three, C four and C M plants कौन से होते हैं उनके बारे में, फिर इनका कंपैरिजन, फिर फोटोसिंथेसिस क्या होती है और इसके अपोजिट जो प्रोसेस है रेस्पिरेशन उसको बताया है। इसके बाद में प्लांट वाटर रिलेशन को, फिर पीजीआर जो टॉपिक मेंशन है यानी प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स, तो कुछ जो हैं वो प्लांट की ग्रोथ को स्टिमुलेट करते हैं और कुछ है इनहिबिट करते हैं, तो उनके बारे में यहाँ पे आपने सुना होगा ऑक्सिन वगैरह हार्मोन्स हैं, ये प्लांट्स में पाए जाते हैं, तो इन सब के बारे में डिटेल से बताया है। फिर ट्री इम्प्रूवमेंट की बात आती है तो जर्म प्लाज्म भी हम देखेंगे और जर्म प्लाज्म कंजर्वेशन कैसे किया जाता है, कुछ यहाँ पे एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है और ये वाला टॉपिक भी मेंशन है क्वांटिटेटिव जेनेटिक्स के बारे में, वेरिएबिलिटी सीड और चार्ट्स वगैरह, प्रोजेनी ट्रायल, हाइब्रिडाइजेशन, तो इसको देखना है पूरा, इसके टाइप वगैरह। बैक क्रॉसिंग ब्रीडिंग का भी यहाँ पे मेंशन किया गया है syllabus में। एंड एक लास्ट बचा है हाइब्रिड विग्योर ब्रीडिंग, तो इसको भी डिटेल से हमने देखा है, इसके टाइप वगैरह और एप्लीकेशन। तो इस तरीके से मैंने pdf प्रिपेयर किया है, लगभग 200 पेज की ये pdf है, ये बनी है। तो इसी तरीके से सारी pdf मैंने बनाई है। तो एक बार एप्लीकेशन पे काम चल रहा है तो वो काम कंप्लीट हो जाता है एक दो दिन में, उसके बाद में ये सारी रिलीज़ कर दी जाएंगी। तो मैं एक दूसरा वीडियो बनाऊंगी, उसमें इससे रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है उसको बताऊंगी। तो अगर जो भी स्टूडेंट इसको बाई करना चाहते हैं वो बाई कर सकते हैं, और जिन्होंने खुद से इसको प्रिपेयर कर लिया है तो उनके लिए कोई आवश्यकता नहीं है। और जिनको ये ख़रीदनी हो तो बता देना, क्योंकि इसमें मैंने बहुत मेहनत करी है, इसलिए मैंने इसका चार्ज रखा है। और वीडियोस देखते हैं, टाइम मिलेगा तो मैं वीडियोस बनाऊंगी। और आप सब अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए, अभी टाइम बचा है और रूमर्स हैं कि एग्ज़ाम आगे भी पोस्टपोन हो सकता है, तो ये सब तो भगवान भरोसे छोड़ दीजिए और प्रिपरेशन अपनी कंटिन्यू रखिए। तो आपकी एग्ज़ाम में एक पेपर इंग्लिश है, तो इंग्लिश भी जनरल इंग्लिश है वो, एंड साइंस वगैरह, बेसिक साइंस आई थिंक, तो ये सब आप प्रिपेयर कर लीजिए। और बाकी अदर और भी कुछ प्रॉब्लम हो तो आप pdf से रिलेटेड या फिर अदर जो भी प्रॉब्लम हो तो आप मैसेज कर सकते हैं डिस्कशन बॉक्स में। और शायद मैं ईमेल आईडी भी प्रोवाइड करवा दूँगी जब मैं ऐप रिलीज करूँगी तब। तो I hope in pdf से आपको हेल्प होगी। और जो स्टूडेंट काफ़ी पैनिक हो रहे हैं तो वो थोड़े शांत हो जाइए, तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया है, क्योंकि काफ़ी सारे मैसेज आ रहे थे और उन मैसेज का रिप्लाई मैं कर नहीं पा रही थी, क्योंकि मैं pdf बना रही हूँ आजकल। तो मैंने सोचा मैं ये वीडियो बना देती हूँ ताकि सब इसको देख लें और उनकी जो प्रॉब्लम है उनका सोल्यूशन इस pdf में मिल जाएगा। So guys, thank you so much and videos को इतना पसंद करने के लिए।
और मैं कभी लाइक सब्सक्राइब वगैरह का नहीं बोलती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि जो जेन्युइन सब्सक्राइबर हैं वो ऐसा कहने से बिल्कुल नहीं आते हैं। मैं खुद कभी सब्सक्राइब नहीं करती ऐसे ही जब मेरे को लगता है कि हाँ कि मुझे सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, अच्छा कंटेंट है, तभी मैं सब्सक्राइब करती हूँ। तो मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं उन सबको thanks कि उन्होंने आ, इस चैनल से उनको थोड़ी बहुत हेल्प हुई है, तो सबको बहुत बहुत thanks. और इसी तरीके से वीडियोस देखते रहिए और I hope मैं आपके लिए वीडियोस और बना पाऊँगी। आजकल काफ़ी बिजी शेड्यूल था तो मैं बिल्कुल नहीं बना पा रही थी, कुछ फंक्शन भी था घर पे और फिर ऊपर से ये इतना pdf बनाने का काम, पूरा दिन लग जाता है इसमें। <laughs> तो I hope आपकी हेल्प हुई होगी इससे। So thank you so much and all the very best for your exams.